हेलो गाइस, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज का इस video में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा डायलर ऐप में dialer pad के बैकग्राउंड को, contact list के बैकग्राउंड को और caller screen के बैकग्राउंड को किस तरीके से चेंज करके अपना फोटो लगाना है या फिर अपने गर्लफ्रेंड का फोटो लगाना है या फिर आप जिसका भी फोटो चाहिए उसका फोटो किस तरीके से लगाना है। तो गाइस अगर आप भी इस ट्रिक को जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखिए। तो गाइस वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, सो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए एंड अगर आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस चलिए आज का ये वीडियो चालू शुरू स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। तो गाइस इस ऐप का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो आप उधर से क्लिक करके इस ऐप को डायरेक्ट इंस्टॉल कर लीजिएगा। तो मैं इस ऐप को फटाफट से इंस्टॉल कर लेता हूं। तो गाइस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद सिंपली से एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस सबसे पहले आप लोगों के सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो गाइस आप लोगों को यहाँ पर क्या करना है, स्क्रीन के ऊपर टैप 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 करना है और जो भी आपसे यहाँ पर करने के लिए बोलता है आपको बस करते जाना है। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर ओके पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपसे यहाँ पर कुछ परमिशन मांगेगा तो आपको सारे परमिशन को अलाउ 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 कर देना है। तो सबसे पहले आपसे परमिशन मांगता है कॉन्टैक्ट का, तो आपको अलाउ कर देना है। उसके बाद जो भी परमिशन मांगता है आपको अलाउ अलाउ कर देना है। तो मैं सारे परमिशन को अलाउ कर देता हूँ। उसके बाद गाइस आपसे स्टोरेज का परमिशन मांगता है तो आपको स्टोरेज के परमिशन को भी अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पर कॉल फोन को सिलेक्ट करके सेट एज डिफॉल्ट पर क्लिक करना है। तो गाइस मैंने सब परमिशन को दे दिया है। सब परमिशन को देने के बाद गाइस आप लोगों को सिंपली से बैक आना है। बैक आने के बाद गाइस शायद से आप लोगों के सामने इस तरीके का ऐड आ जाएगा, तो ऐड को आप लोगों को कट कर देना है। उसके बाद गाइस आप लोग को यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलता है, एक है डायलर और दूसरा है कॉलर। तो गाइस चलिए सबसे पहले मैं आप लोगों को caller screen को चेंज करके दिखाता हूँ। इसके लिए गाइस आप लोगों को नीचे इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पर बैकग्राउंड के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप लोग को यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है पिक इमेज। तो गाइस आप लोग को पिक इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप लोगों को फिर से पिक इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप लोगों को वो फोटो सिलेक्ट करना है जिसको आप अपने caller screen पर लगाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर से एक फोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो सिलेक्ट करने के बाद गाइस आप लोगों को फोटो को थोड़ा सा एडजस्ट कर लेना है, मतलब कि आप फोटो का कितना हिस्सा लेना चाहते हैं। एडजस्ट करने के बाद गाइस आप लोगों को नीचे अप्लाई पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपका जो फोटो है वो आपके फ़ोन के caller screen पर लग जाएगा। उसके बाद गाइस जब भी आपको कोई कॉल करेगा तो आपके सामने कुछ इस तरीके का caller screen देखने को मिलेगा। तो गाइस इस तरीके से आपको caller screen को चेंज करना है। तो गाइस चलिए अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ dialer pad और contact list के बैकग्राउंड को किस तरीके से चेंज करना है। तो गाइस इसके लिए गाइस आप लोगों को क्या करना है, डायलर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप लोगों को यहाँ पर नीचे फिर से उस ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस आप लोगों को बैकग्राउंड ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप लोगों को फिर से पिक इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आप लोगों को फिर से पिक इमेज पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से एक फ़ोटो सिलेक्ट करना है जिसको आप अपने contact list के बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर से फिर से एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। फोटो सेलेक्ट करने के बाद फिर से फोटो को उसी तरह की उसी तरीके से एडजस्ट करना है। एडजस्ट करने के बाद आप लोगों को नीचे अप्लाई पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइस आपका जो फोटो है वो आपके dialer pad के बैकग्राउंड में और contact list के बैकग्राउंड में लग जाएगा। तो गाइस मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। इसके लिए गाइस आप लोगों को क्या करना है, इस ऐप को क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद दोबारा से इस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद गाइस आप लोगों के सामने शो करेगा। तो गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं contact list के बैकग्राउंड में फोटो लग चुका है और dialer pad के बैकग्राउंड में भी फोटो लग चुका है। तो गाइस इस तरीके से आपको contact list के बैकग्राउंड का जो फोटो है उसे चेंज करना है और caller screen को भी इस तरीके से चेंज करना है। तो गाइस आज के इस वीडियो बस इतना ही। अगर आप इस तरीके का वीडियोस और देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।